Hi guys, welcome back to the channel. मैंने ना कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी इस चैनल पे कि आईआईएम अहमदाबाद ने कुछ ऐसे FREE COURSES निकाले हैं on a website called Coursera, जो आप में से कोई भी कर सकता है। एंड मुझे इतने कमेंट्स आए कि आप झूठ बोल रहे हो, ऐसा कोई कोर्स फ्री में अवेलेबल नहीं है। तब मुझे समझ में आया कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को शायद नहीं आइडिया कि coursera पे आप कोर्सेज फ्री में कैसे कर सकते हो और इनफैक्ट आप उनका एक Certificate भी ले सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको वो पूरा प्रोसेस समझाऊंगी, बट बिफोर that मैं आपको प्रूफ के लिए वो आईआईएम अहमदाबाद के कोर्सेज का दिखा देती हूँ कि ये देखो, मैं वीडियोस चेक कर पा रही हूँ, मैंने कोर्स परचेज नहीं किया है, तो it is absolutely doable. In fact चार ऐसे तरीके होते हैं coursera के कोर्सेज को फ्री में अवेल करने के लिए, और वो चार तरीके मैं आज आपको टाइम स्टैम्प्स पे नीचे सेपरेटली शो कर रही हूँ। उनमें से लास्ट तरीका जो है उसमें आप Certificate भी क्लेम कर सकते हो। So I hope this video helps you get those courses for free in 2023। तो सबसे पहला तरीका होता है getting the full course without any certificate. अब जो पहला, दूसरा और तीसरा तरीका मैं आपको बताऊंगी, तीनों में प्रोसेस बिल्कुल सिमिलर है कि आपको कोर्स के लैंडिंग पेज पे जाना होता है और ये एनरोल फॉर फ्री का जो बटन है इस पे क्लिक करना होता है। लेकिन जो पहला तरीका मैं आपको बता रही हूँ उसमें इस बटन पे क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शंस दिखाई देते हैं। एक में तो वो कहते हैं कि आप कोर्स परचेज कर लो और दूसरे में वो कहते हैं कि आप पूरा कोर्स फ्री में कर सकते हो बट आपको Certificate नहीं मिलेगा। इसमें बस आपको सिंपली वो सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होता है एंड ये वही तरीका है जो मैंने वो आईआईएम अहमदाबाद वाली वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हो आपको पूरा कोर्स एक्सेसिबल होता है, आप पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकते हो अपनी खुद की पेस पे, बट आपको Certificate नहीं मिलता है। That's the only difference. So this is the first method. दूसरा तरीका होता है यूजिंग the audit option. इसमें भी सेम ही तरीका फॉलो होगा, आप सिंपली एनरोल फॉर फ्री के बटन पे क्लिक करोगे, बट यहाँ डिफरेंस क्या होगा कि आपको वो full course no certificate option की बजाय नीचे एक छोटा सा ऑडिट का ऑप्शन दिखाई देगा। अब ये डिफरेंस क्यों होता है ये मुझे नहीं पता कि किसी कोर्स में ऐसा है और किसी कोर्स में नहीं है, बट किसी कोर्स में आपको फुल कोर्स नो Certificate की बजाय सिंपली ऑडिट करने का ऑप्शन गिवन होता है। मतलब दोनों का बिल्कुल सेम है। अगर आप इस ऑडिट के बटन पे क्लिक करोगे तो भी आपको पूरा कोर्स फ्रीली एक्सेसिबल होगा विदाउट एनी Certificate. तीसरा तरीका है स्पेशलाइजेशन कोर्सेज का, और ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, मैं इसको अच्छे से समझाती हूँ। तो coursera पे दो तरह के कोर्सेज होते हैं, एक तो कोई भी आप नॉर्मल कोर्स करते हो और दूसरे कुछ ऐसे कोर्सेज होते हैं जो किसी स्पेशलाइजेशन का पार्ट है। तो मान लो आपने चार पांच कोर्सेज को क्लब करके एक स्पेशलाइजेशन बना दी, जैसे कि एक एग्जाम्पल है, it's called data analysis and presentation skills, ये पीडब्ल्यूसी की एक स्पेशलाइजेशन है। इस स्पेशलाइजेशन में ना एक कोर्स बहुत अच्छा है called data driven decision making by PwC, जो मैंने बहुत बार चैनल पे रिकमेंड भी किया है कि अगर आप कंसल्टिंग करना चाहते हो तो ये वाला कोर्स करना। तो जब स्टूडेंट्स इस कोर्स के लिए सर्च करते हैं गूगल पे तो जनरली ये स्पेशलाइजेशन का पेज खुलता है एंड यहाँ पर कहीं पे भी एनरोल फॉर फ्री का ऑप्शन नहीं होता, बल्कि सिंपली एनरोल करने का ऑप्शन होता है। एंड जब आप उस पर क्लिक करते हो ना आपको full course no certificate option मिलता है, ना आपको कहीं ऑडिट का बटन मिलता है। तो तब स्टूडेंट्स बोलते हैं कि हमें तो ये कोर्स फ्री में करना था लेकिन कोई ऑप्शन ही नहीं है। ऑप्शन है बट लोगों को ये पता नहीं है। तो आप क्या करोगे, आप सिंपली स्क्रॉल डाउन करोगे और नीचे कोर्सेज के बटन पे क्लिक करोगे।
इससे इस पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन के सारे कोर्सेज आपको विजिबल हो जाएंगे। एंड then उस पर्टिकुलर कोर्स पे, जैसे data driven decision making course पे आप जब क्लिक करोगे देन आपको एनरोल फॉर फ्री का बटन भी दिखाई देगा एंड जब आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको नीचे ऑडिट का बटन भी जरूर दिखाई देगा। So this is another way जिससे आप स्पेशलाइजेशन वाले कोर्सेज को फ्री में कर सकते हो and I am pretty sure बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होगा। The final method, the fourth one is called financial aid. ये वो तरीका है जिसमें आप coursera के किसी भी कोर्स को फ्री में कंप्लीट भी कर सकते हो और साथ ही साथ में एक Certificate भी अवेल कर सकते हो फॉर that particular course. लेकिन इसे करने के लिए आपको 15 दिन का टाइम चाहिए होता है। Now let me explain कि उसका क्या प्रोसेस है। फाइनेंशियल एड का मतलब होता है कि अगर आप किसी भी कोर्स को करने के लिए विलिंग तो हो लेकिन उसकी फी पे नहीं कर सकते हो, तो आप सिंपली एक बटन पे क्लिक करते हो जो कि एनरोल फॉर फ्री के बिल्कुल नेक्स्ट होता है, कॉल्ड फाइनेंशियल एड। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे वो आपको कुछ क्वेश्चंस पूछेगा कि आप इस कोर्स को कंप्लीट करोगे, तो आप येस बोलोगे। सेकेंडली, आप 150 वर्ड्स में एक्सप्लेन करते हो कि आप क्यों फाइनेंशियल एड के लिए अप्लाई कर रहे हो and then you can submit this application. मुझे इस चैनल के बहुत से यूजर्स ने ये फीडबैक दिया हुआ है कि जब भी वो फाइनेंशियल एड के लिए अप्लाई करते हैं विद इन 15 डेज उनकी एप्लीकेशन अप्रूव हो जाती है। एप्लीकेशन का मतलब बेसिकली आपने ये जो फॉर्म सबमिट किया था वो सबमिट करने के 15 दिन के अंदर अंदर आपको पूरा कोर्स फ्रीली एक्सेसिबल होता है और आपको Certificate भी मिलेगा अगर आप उसे कंप्लीट करोगे। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि क्या मुझे 15 दिन वेट करना पड़ेगा किसी भी कोर्स को स्टार्ट करने के लिए? नहीं, आप सिंपली पहले तीन तरीकों का प्रोसेस स्टार्ट कर दो, यानी कि या तो आप ऑडिट कर लो या full course no certificate option पे क्लिक कर लो एंड वो करने के साथ साथ आप फाइनेंशियल एड के लिए भी अप्लाई कर लो। फाइनेंशियल एड का प्रोसेस 15 दिन लेगा, लेकिन तब तक आप जितना कोर्स कर चुके होगे उतना कोर्स आपकी प्रोग्रेस में काउंट हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आपके कोर्स में बस एक Certificate का ऑप्शन ऐड ऑन हो जाएगा और कोई डिफरेंस नहीं है। So you can do the courses for free, you can also get the certificate for free and I hope this video helps you. If it does, please do give it a thumbs up ताकि ये और सारे स्टूडेंट्स तक पहुंच पाए जो coursera के कोर्सेज फ्री में करना चाहते हैं। और अगर आप वो IIM Ahmedabad के FREE Courses वाली वीडियो देखना चाहते हो तो it is linked here. I hope कि अब आप वो कोर्सेज फ्री में कर पाओगे। Thank you so much for watching this guys.